Hello friends, welcome to my channel A2A Electronics. Friends, आज मैं आपको 20 वोल्ट का SMPS circuit बताऊंगा और इसका वर्किंग प्रिंसिपल बताऊंगा कि ये SMPS कैसे काम करता है। तो अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो जो छोटे SMPS होते हैं उनकी वर्किंग कैसे होती है, जो ट्रांजिस्टराइज्ड SMPS होते हैं, तो उनकी वर्किंग को आप पूरी तरह से समझ जाएंगे। तो आगे आपको चाहे रिपेयर करने में चाहे सर्किट को समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। जो बेसिक प्रिंसिपल होता है, जिस प्रिंसिपल पे ये SMPS सारे काम करते हैं, तो वो आज आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देर ना करते हुए सर्किट को समझते हैं। यहाँ से हम सर्किट देखते हैं फ्रेंड्स। ये आप देख रहे हैं एक डायोड लगा रखा है वन एन चार हज़ार सात, और यहाँ कहीं कहीं आपने देखा होगा चार डायोड लगे होते हैं, तो आप चार डायोड भी लगा सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि कॉस्ट, कम कॉस्ट में बनाना चाहते हैं तो एक डायोड लगा देते हैं, ज़्यादा थोड़ा अच्छा बनाना चाहते हैं तो हम चार डायोड लगा देते हैं, या यहाँ पर हम एक एम्पियर का ब्रिज भी लगा सकते हैं। ये जो रेजिस्टेंस लगाई हुई है फ्रेंड्स 2.2 माइक्रो ओम और 1 वाट की, ये इनरश करंट को रोकने के लिए होती है। इनरश करंट को ऐसा समझ लीजिए आप कि बहुत सारी करंट इस सर्किट के अंदर ना चली जाए, यानी इस ट्रांजिस्टर के अंदर ना चली जाए, और अगर ये ज़्यादा चली गई करंट तो ये ट्रांजिस्टर बहुत जल्दी, यानी कि ऑन करते ही ये ट्रांजिस्टर में बहुत ज़्यादा करंट चली जाएगी और ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाएगा। तो उसको रोकने के लिए हम यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगाते हैं। दूसरा इस रेजिस्टेंस का एक काम और होता है कि अगर इस सर्किट में कहीं भी शॉर्ट सर्किट होता है तो ये रेजिस्टेंस जल जाती है, तो आगे जो है सर्किट हमारा या आग लगने का खतरा इसमें नहीं रहता, ये रेजिस्टेंस यहाँ से जल जाती है। यहाँ पर हमें डीसी मिलती है, उसको फिल्टर करने के लिए 22 माइक्रोफैराड 400 वोल्ट का एक कैपेसिटर लगाते हैं और उसको डिस्चार्ज करने के लिए हम यहाँ पर 100 के की एक रेजिस्टेंस लगाते हैं। अब आ जाते हैं मेन ट्रांजिस्टर पे। मेन ट्रांजिस्टर इसका आपने देखा होगा एम जे तेरह हज़ार तीन है और एक दूसरा ट्रांजिस्टर बी सी पाँच सौ सैंतालीस यहाँ लगाया हुआ है, और बी सी पाँच सौ सैंतालीस आपको नहीं मिलता है, वैसे ये बहुत कॉमनली मिलने वाला ट्रांजिस्टर है, तो आप दूसरा भी कोई एन पी एन ट्रांजिस्टर 50 वोल्ट का वो यहाँ लगा सकते हैं। अब आ जाते हैं इसके बेसिक प्रिंसिपल पे, ये काम कैसे करता है। तो आप देख रहे होंगे ये मेन प्राइमरी है और ये ऑक्सिलरी है और ये सेकेंडरी है, ठीक है। तो इसके टर्न हम बाद में डिस्कस कर लेंगे कितने क्या टर्न है और कोर क्या है। तो इसका वर्किंग प्रिंसिपल हम सबसे पहले जानेंगे। सबसे पहले क्या होता है फ्रेंड्स, ये आप देखिए, ये हमने एक 680 किलो ओम और 1 वॉट की रेजिस्टेंस यहाँ लगाई हुई है, ये आ रही है यहाँ पर, और यहाँ से ये 22 ओम की रेजिस्टेंस जाके हमारे ये मेन ट्रांजिस्टर के बेस पे जाती है। इसका मतलब ये है, ये यहाँ पॉजिटिव है सप्लाई, तो इसको ऑन करने के लिए हमें पॉजिटिव सप्लाई चाहिए होती है, वो हमें इस रेजिस्टेंस के थ्रू मिल जाती है। हालांकि इस रेजिस्टेंस से ये ट्रांजिस्टर पूरी तरह से ऑन नहीं होता, लेकिन थोड़ा सा ये ऑन हो जाता है। जब ये थोड़ा सा ऑन होता है तो सेकेंडरी में भी यहाँ थोड़ी सी करंट आती है और ये जो ऑक्सिलरी वाइंडिंग है इसमें भी थोड़ी सी करंट हमारी यहाँ जनरेट हो जाती है। जब यहाँ पर करंट जनरेट होती है तो यहाँ से आप देख रहे हैं ये एक सिरा यहाँ ग्राउंड है और दूसरा सिरा यहाँ से पॉजिटिव, तो यहाँ से हमें 22 ओम के थ्रू और ये पीएफ जो लगा हुआ है चार सौ बहत्तर का, ये फुली चार्ज हो जाता है। जब ये फुली चार्ज होता है तो यहाँ से होता हुआ ये 22 ओम की रेजिस्टेंस के थ्रू ये हमारा ट्रांजिस्टर फुली कंडक्शन मोड में आ जाता है। तो यहाँ पर हमें सेकेंडरी में पूरी तरह से वोल्टेज हमें मिल जाते हैं और इन डायोड के थ्रू डीसी बन जाती, एसी से डीसी बन जाती है और ये कैपेसिटर पूरी तरह से इसको फिल्टर करके और यहाँ पर हमें प्लस माइनस बीस वोल्ट और ग्राउंड मिल जाती है। यानी कि ये एक साइकिल इसकी हम पूरी कर लेते हैं। वो यहाँ पर ये हमारी एक साइकिल पूरी हो जाती है, यानी कि ये फुली यहाँ पर वोल्टेज है। अब ये ट्रांजिस्टर फुली ऑन हो जाता है इस कंडीशन में, तो इसको हमें ऑफ भी करना है। जैसे ही ये फुल कंडक्शन मोड में आता है तो ये यहाँ पर एक देख रहे होंगे आप फ्रेंड्स 2.2 ओम की और 1 वॉट की एक रेजिस्टेंस यहाँ लगी हुई है और ये ग्राउंड है एमीटर पे। तो जब ये फुल कंडीशन में कंडक्शन मोड में आता है तो और ये करंट यहाँ से फ्लो होती है यहाँ से यहाँ, तो क्या होता है यहाँ पर एक वोल्टेज ड्रॉप पैदा होता है ये 2.2 ओम की रेजिस्टेंस में। जब यहाँ वोल्टेज लगभग 0.7 की कंडीशन में आते हैं या 0.6 या 0.7 या 0.5, तो क्या होता है यहाँ से ये एक वन इंच चार इकतालीस अड़तालीस का डायोड लगा हुआ है, तो यहाँ से हमें ये जो ट्रांजिस्टर है जो कि अभी ऑफ कंडीशन में था, जब ये ऑन कंडीशन में था तो ये ऑफ था, तो जब ये ऑन हो जाता है तो यहाँ वोल्टेज ड्रॉप होता है, वोल्टेज ड्रॉप हमें यहाँ मिलते हैं, तो ये कंडक्शन मोड में आ जाता है। इसका कलेक्टर डायरेक्ट यहाँ पर इसके बेस से जुड़ा हुआ है, तो तब ये ऑन होता है तो इसके बेस पे ये ग्राउंड यहाँ से मिल जाती है, तो इसके बेस पे जो भी हमें वोल्टेज मिले थे यहाँ इसके थ्रू और यहाँ इसके थ्रू, तो ये ज़ीरो हो जाता है यहाँ पर। इसका मतलब ये ट्रांजिस्टर पूरी तरह से ऑफ कंडीशन में आ जाता है।
ठीक है फ्रेंड, इसके बाद में ये ऑफ कंडीशन में आ गया। इसके बाद में फिर क्या होता है, फिर वही साइकिल दोहराई जाती है कि यहाँ से हमें 680 ओम की रेजिस्टेंस से और ये 22 ओम की रेजिस्टेंस से यहाँ से थोड़े से वोल्टेज मिलते हैं। ये थोड़ा सा कंडक्शन मोड में आता है, थोड़ा सा कंडक्शन मोड में आते ही ये ऑक्सिलरी में हमें वोल्टेज मिल जाते हैं। वोल्टेज मिलने के थ्रू यहाँ से ये 22 ओम के रेजिस्टेंस के थ्रू ये जो पीएफ है पूरी तरह से चार्ज हो जाता है। चार्ज होने के कारण यहाँ पर हमें वोल्टेज और ज़्यादा मिल जाता है, फुल कंडक्शन मोड में आ जाता है। फुल कंडक्शन मोड में आने की वजह से यहाँ पर हमें जो प्राइमरी है 150 टर्न यहाँ पर वोल्टेज पैदा होते हैं। यहाँ से इंडक्शन के थ्रू यहाँ पर सेकेंडरी में भी हमें वोल्टेज मिल जाते हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर हमें पूरी सप्लाई यहाँ मिल जाती है। और जब ये ऑन कंडीशन में होता है तो यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप होते हैं, वोल्टेज ड्रॉप होते हैं तो ये ऑन कंडीशन में ये वाला ट्रांजिस्टर आ जाता है। जब ऑन कंडीशन में ये वाला ट्रांजिस्टर आ जाता है तो यहाँ पर हमें ज़ीरो वोल्टेज मिल जाते हैं। ज़ीरो वोल्टेज मिलने की वजह से ये ऑफ कंडीशन में आ जाता है। जब ये ऑफ कंडीशन में आता है तो यहाँ पर हमें कोई वोल्टेज नहीं मिलते। तो ये प्रक्रिया ऐसे ही चलती रहती है। और ये ऑन, जब ये ऑन होता है तो ये ऑफ होता है, जब ये ऑन होता है तो ये ऑफ होता है। इस तरह ये स्विचिंग चलती रहती है और ये SMPS पूरी तरह से काम करता रहता है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स, ये जो सर्किट है इसमें जो सेकेंडरी है इसमें कोई ऑटो कपलर हमें नहीं रखा लगाया हुआ है। तो ये बिल्कुल सिंपल सर्किट है। तो इसलिए जो सेकेंडरी में हमें वोल्टेज मिलते हैं वो रेगुलेट वोल्टेज नहीं मिलते। रेगुलेट वोल्टेज के लिए एक अलग SMPS होता है, उसका सर्किट के कई वीडियो मेरे चैनल पे पड़े हुए हैं तो उनको आप देख सकते हैं। ये यहाँ पर हमने सिंपल सेकेंडरी में हाई फ्रिक्वेंसी डायोड लगाए हुए हैं एफ आर एक सौ सात और यहाँ पर 220 माइक्रोफैराड और 35 वोल्ट के कैपेसिटर लगाए हुए हैं। ये पी एफ लगाए हुए हैं 104 के, ये 10 के की रेजिस्टेंस लगाई हुई है इनको डिस्चार्ज करते रहने के लिए। तो यहाँ पर हमें 20 या 21 वोल्ट प्लस माइनस और ग्राउंड मिल जाता है। तो ये एम्पलीफायर में या किसी भी सर्किट में आप इसको यूज़ करके ये बना सकते हैं। अब आ जाते हैं इसके ट्रांसफार्मर पे। ट्रांसफार्मर फ्रेंड्स ये आप ई ई उन्नीस या ई ई सोलह इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। आपको आसानी से किसी भी मोबाइल के चार्जर में या छोटे किसी भी SMPS में आपको ये ट्रांसफार्मर मिल जाएगा। इसको खोलने की विधि वही है कि पानी में इसको 15-20 मिनट उबाल लें इस ट्रांसफार्मर को, तो ये आसानी से खुल जाता है। और इसमें जो एयर गैप है वो point two two M M, point two M M का इसमें एयर गैप हमें रखना है। एयर गैप रखना बहुत ज़रूरी है जिससे कि कोर सैचुरेट ना हो। अब इसकी वाइंडिंग पे आ जाते हैं। जो इसकी मेन वाइंडिंग है फ्रेंड्स देख रहे हैं 150 टर्न हम लगाएंगे 34 नंबर तार के। और जो इसकी ऑक्सिलरी वाइंडिंग है इसमें आठ, आठ टर्न, एट टर्न लगाएंगे, वो भी 34 गेज के वायर की लगाएंगे। और इसकी जो सेकेंडरी है वो लगभग 26 या 27 गेज के लगाएँगे। अगर और बाइंडिंग के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम एक सौ, ये 150 टर्न डालेंगे, उसके बाद फिर आठ टर्न डालेंगे, उसके बाद में तीस प्लस तीस और ये बाईपोलर बाइंडिंग भी हम कर सकते हैं। और बाईपोलर बाइंडिंग करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, दोनों जो है वोल्टेज एक बिल्कुल सेम टू सेम मिलेंगे। तो बिल्कुल सिंपल सर्किट है, इसको आप बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि जो भी मैंने आपको बताया उससे आपको कुछ सीखने को मिला हो। तो अगर कुछ सीखने को मिला हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you very much.